C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-4, Saral Samikaran, पृष्ठ छियानवे। चार दशमलव पाँच, कुछ और समीकरण। आइए कुछ और समीकरणों को हल करने का अभ्यास करें। इन समीकरणों को हल करते समय हम एक संख्या यानी पद को Sthanapan यानी ट्रांसपोज करने अर्थात एक पक्ष से दूसरे पक्ष में ले जाने के बारे में पढ़ेंगे यानी सीखेंगे। हम किसी संख्या को समीकरण के दोनों पक्षों में जोड़ने या दोनों पक्षों में घटाने के एवज में Sthanapan कर सकते हैं। उदाहरण छह, हल कीजिए। बारह पी घटा पाँच बराबर पच्चीस, समीकरण चार दशमलव एक दो। हल, समीकरण के दोनों पक्षों में पाँच जोड़ने पर बारह पी घटा पाँच जमा पाँच बराबर पच्चीस जमा पाँच या बारह पी बराबर तीस। पृष्ठ सत्तानवे। दोनों पक्षों को बारह से भाग देने पर बारह पी भाग बारह बराबर तीस भाग बारह या पी बराबर पाँच बटा दो। जांच, समीकरण चार दशमलव एक दो की एल एच एस में पी बराबर पाँच बटा दो रखने पर एल एच एस बराबर बारह गुणा पाँच बटा दो घटा पाँच बराबर छः गुणा पाँच घटा पाँच बराबर तीस घटा पाँच बराबर पच्चीस बराबर आर एच एस। ध्यान दीजिए कि दोनों पक्षों में पाँच जोड़ने का वही अर्थ है जो माइनस पाँच का पक्ष बदलने का है। बारह पी घटा पाँच बराबर पच्चीस, बारह पी बराबर पच्चीस जमा पाँच। पक्ष बदलने को Sthanapan करना कहते हैं। Sthanapan करने में संख्या का चिन्ह बदल जाता है। जैसा कि हमने किसी समीकरण को हल करते समय देखा है, सामान्यतः हम समीकरण के दोनों पक्षों में एक ही संख्या जोड़ते हैं या उनमें से एक ही संख्या को घटाते हैं।
किसी संख्या को Sthanapan करना अर्थात संख्या के पक्षों में परिवर्तन करना, संख्या को दोनों पक्षों में जोड़ने या दोनों पक्षों में से घटाने जैसा ही है। ऐसा करने के लिए उस संख्या का चिन्ह बदलना पड़ता है। जो नियम संख्याओं के लिए प्रयोग किया जाता है, वही नियम व्यंजकों के लिए भी प्रयोग किया जाता है। आइए Sthanapan के दो और उदाहरण लें। दोनों पक्षों में जोड़ना या घटाना। एक, तीन पी घटा दस बराबर पाँच। दोनों पक्षों में दस जोड़िए। तीन पी घटा दस जमा दस बराबर पाँच जमा दस या तीन पी बराबर पंद्रह है। दो, पाँच एक्स जमा बारह बराबर सत्ताईस। दोनों पक्षों में से बारह घटाइए। पाँच एक्स जमा बारह घटा बारह बराबर सत्ताईस घटा बारह या पाँच एक्स बराबर पंद्रह है। Sthanapan करना। एक, तीन पी घटा दस बराबर पाँच। एल एच एस से माइनस दस को Sthanapan करना। Sthanapan करने पर माइनस दस बदलकर प्लस दस हो जाता है। तीन पी बराबर पाँच जमा दस या तीन पी बराबर पंद्रह है। दो, पाँच एक्स जमा बारह बराबर सत्ताईस प्लस बारह को Sthanapan करना। प्लस बारह Sthanapan करने पर माइनस बारह हो जाता है। पाँच एक्स बराबर सत्ताईस घटा बारह या पाँच एक्स बराबर पंद्रह। अब हम दो और समीकरणों को हल करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, इन समीकरणों में कोष्ठक भी हैं जिन्हें सर्वप्रथम खोलना पड़ेगा। उदाहरण सात, हल कीजिए। ए चार कोष्ठकों में m जमा तीन बराबर अठारह, बी माइनस दो कोष्ठकों में x जमा तीन बराबर आठ। हल। ए चार कोष्ठकों में m जमा तीन बराबर अठारह। पृष्ठ अट्ठानवे। आइए दोनों पक्षों को चार से विभाजित करें। इससे एल एच एस में से कोष्ठक हट जाएंगे। हमें प्राप्त होता है m जमा तीन बराबर अठारह भाग चार या m जमा तीन बराबर नौ बटा दो।
या m बराबर नौ बटा दो घटा तीन, तीन को आर एच एस में Sthanapan करने पर या m बराबर तीन बटा दो वांछित हल, क्योंकि नौ बटा दो घटा तीन बराबर नौ बटा दो घटा छः बटा दो बराबर तीन बटा दो। जांच। एल एच एस बराबर चार कोष्ठकों में तीन बटा दो जमा तीन बराबर चार गुणा तीन बटा दो जमा चार गुना तीन बराबर दो गुना तीन जमा चार गुना तीन। M बराबर तीन बटा दो रखिए बराबर छः जमा बारह बराबर अठारह बराबर आर एच एस। बी माइनस दो कोष्ठकों में x जमा तीन बराबर आठ। एल एच एस में से कोष्ठकों को हटाने के लिए हम दोनों पक्षों को माइनस दो से भाग देते हैं। हमें प्राप्त होता है x जमा तीन बराबर माइनस आठ बटा दो या x जमा तीन बराबर माइनस चार या x बराबर माइनस चार माइनस तीन, तीन को आर एच एस में Sthanapan करने पर या x बराबर माइनस सात वांछित हल। जांच। एल एच एस बराबर माइनस दो कोष्ठकों में माइनस सात जमा तीन बराबर माइनस दो कोष्ठकों में माइनस चार बराबर आठ बराबर आर एच एस जो होना चाहिए। चार दशमलव छः हल से समीकरण। अतुल सदैव अलग प्रकार से सोचता है। वह किसी विद्यार्थी द्वारा समीकरण हल करने में लिए गए उत्तरोत्तर चरणों को देखता है। वह सोचता है कि क्यों न इसके विपरीत यानी उल्टे पथ का अनुसरण किया जाए। समीकरण हल सामान्य पथ, हल समीकरण विपरीत पथ। वह नीचे दिए पथ का अनुसरण करता है। प्रारंभ कीजिए x बराबर पाँच, दोनों पक्षों को चार से गुणा कीजिए, चार एक्स बराबर बीस, दोनों पक्षों में से तीन घटाइए, चार एक्स घटा तीन बराबर सत्रह है। दोनों पक्षों में तीन जोड़िए, दोनों पक्षों को चार से भाग दीजिए।
पृष्ठ निन्यानवे। इससे एक समीकरण प्राप्त हो जाती है। यदि हम प्रत्येक चरण के लिए उसके विपरीत पथ का अनुसरण करें, जैसे दाईं ओर दर्शाया गया है, तो हमें Samikaran ka Hal प्राप्त हो जाता है। प्रयास कीजिए। उसी चरण x बराबर पाँच से प्रारंभ कीजिए और इससे दो भिन्न समीकरण बनाइए। अपनी कक्षा के दो सहपाठियों से इन समीकरणों को हल करने के लिए कहिए। जांच कीजिए कि क्या उनका हल x बराबर पाँच है। हेतल इसमें रुचि लेने लगती है। वह उसी पहले चरण से प्रारंभ करती है और एक अन्य समीकरण बना लेती है। X बराबर पाँच। दोनों पक्षों को तीन से गुणा करने पर तीन एक्स बराबर पंद्रह, दोनों पक्षों में चार जोड़ने पर तीन एक्स जमा चार बराबर उन्नीस। Y बराबर चार से प्रारंभ कीजिए और इससे दो भिन्न भिन्न समीकरण बनाइए। अपने तीन मित्रों से भी ऐसा करने को कहिए। क्या उनके समीकरण आपसे भिन्न हैं? क्या यह अच्छा नहीं है कि आप समीकरणों को केवल हल ही नहीं कर सकते, अपितु उनको बना भी सकते हैं? साथ ही क्या आपने यह देखा कि एक दी हुई समीकरण का आप केवल एक ही हल प्राप्त करते हैं, लेकिन एक दिए हुए हल से आप अनेक समीकरण बना सकते हैं? अब सारा यह चाहती है कि पूरी कक्षा यह जान जाए कि वह क्या सोच रही है। वह कहती है, मैं हेतल की समीकरण को लेकर उसे एक कथन के रूप में बदलूंगी, जिससे एक पहेली बन जाएगी। उदाहरणार्थ, कोई संख्या सोचिए, उसे तीन से गुणा कीजिए और गुणनफल में चार जोड़िए। अब बताइए कि आपने क्या संख्या प्राप्त की है। यदि योग 19 है तो हेतल द्वारा प्राप्त किए गए समीकरण से पहेली हल हो जाएगी। वास्तव में हम जानते हैं कि यह पाँच है, क्योंकि हेतल ने इससे प्रारंभ किया था। वह अप्पू, सरिता और अमीना की ओर मुख करके पूछती है कि क्या उन्होंने ऐसे ही अपनी पहेली बनाई थी? वे तीनों कहते हैं, हाँ। अब हम जान गए हैं कि किस प्रकार अनेक संख्या पहेलियों और अन्य समस्याओं को बनाया जा सकता है।
प्रयास कीजिए। दो संख्या पहेलियों को बनाने का प्रयास कीजिए। एक हल ग्यारह लेकर तथा दूसरा हल सौ लेकर। प्रश्नावली चार दशमलव तीन। एक, निम्नलिखित समीकरणों को हल कीजिए। ए, दो वाई जमा पाँच बटा दो बराबर सैंतीस बटा दो। बी, पाँच टी जमा अट्ठाईस बराबर दस। सी, ए बटा पाँच जमा तीन बराबर दो। डी, क्यू बटा चार जमा सात बराबर पाँच। ई, पाँच बटा दो एक्स बराबर दस। एफ, पाँच बटा दो एक्स बराबर पच्चीस बटा चार। जी, सात एम जमा उन्नीस बटा दो बराबर तेरह। एच, छः जेड जमा दस बराबर माइनस दो। आई, तीन एल बटा दो बराबर दो बटा तीन। जे, दो बी बटा तीन घटा पाँच बराबर तीन। पृष्ठ सौ। दो, निम्नलिखित समीकरणों को हल कीजिए। ए, दो कोष्ठकों में x जमा चार बराबर बारह। बी, तीन कोष्ठकों में n घटा पाँच बराबर इक्कीस। सी, तीन कोष्ठकों में n घटा पाँच बराबर माइनस इक्कीस। डी, माइनस चार कोष्ठकों में दो जमा x बराबर आठ। ई, चार कोष्ठकों में दो घटा x बराबर आठ। तीन, निम्नलिखित समीकरणों को हल कीजिए। ए, चार बराबर पाँच कोष्ठकों में p घटा दो। बी, माइनस चार बराबर पाँच कोष्ठकों में p घटा दो। सी, सोलह बराबर चार जमा तीन कोष्ठकों में t जमा दो। डी, चार जमा पाँच कोष्ठकों में p घटा एक बराबर चौंतीस। ई, शून्य बराबर सोलह जमा चार कोष्ठकों में m घटा छः।
चार, ए, x बराबर दो से प्रारंभ करते हुए तीन समीकरण बनाइए। बी, x बराबर माइनस दो से प्रारंभ करते हुए तीन समीकरण बनाइए। चार दशमलव सात, व्यावहारिक स्थितियों में सरल समीकरणों के अनुप्रयोग। हम ऐसे कई उदाहरण देख चुके हैं जिनमें हमने दैनिक जीवन की भाषा से कथनों को लेकर उन्हें सरल समीकरणों के रूप में बदला था। हम यह भी सीख चुके हैं कि सरल समीकरणों को किस प्रकार हल किया जाता है। इस प्रकार अब हम पहेलियों और व्यावहारिक स्थितियों से संबंधित समस्याओं को हल करने के लिए पूर्णतया समर्थ हो चुके हैं। इसकी विधि यह है कि पहले इन स्थितियों के संगत समीकरणों को बना लिया जाए और फिर इन पहेलियों या समस्याओं के हल प्राप्त करने के लिए प्राप्त समीकरणों को हल कर लिया जाए। हम उसी से प्रारंभ करते हैं जिसे हम पहले ही देख चुके हैं। उदाहरण एक, एक और तीन, अनुच्छेद चार दशमलव दो। उदाहरण आठ, किसी संख्या के तिगुने और ग्यारह का योग बत्तीस है, वह संख्या ज्ञात कीजिए। हल, यदि अज्ञात संख्या को x मान लिया जाए तो उसका तिगुना तीन एक्स होगा तथा तीन एक्स और ग्यारह का योग बत्तीस है, अर्थात तीन एक्स जमा ग्यारह बराबर बत्तीस। इस समीकरण को हल करने के लिए हम ग्यारह को आर एच एस में Sthanapan करते हैं, जिससे हमें प्राप्त होता है तीन एक्स बराबर बत्तीस घटा ग्यारह या तीन एक्स बराबर इक्कीस। अब दोनों पक्षों को तीन से भाग देने पर हमें प्राप्त होता है x बराबर इक्कीस भाग तीन बराबर सात। अतः वांछनीय संख्या सात है। हम इसकी जांच के लिए सात के तिगुने में ग्यारह जोड़कर देख सकते हैं कि परिणाम बत्तीस आता है। यही समीकरण हमें पहले अनुच्छेद चार दशमलव दो के उदाहरण एक में प्राप्त हुआ था। उदाहरण नौ, वह संख्या ज्ञात कीजिए जिसका एक चौथाई सात से तीन अधिक है। हल, आइए अज्ञात संख्या को y लें। इसका एक चौथाई y बटा चार है।
पृष्ठ 101। संख्या y बटा चार संख्या सात से तीन अधिक है। अतः हमें y में निम्नलिखित समीकरण प्राप्त होता है। Y बटा चार घटा सात बराबर तीन। इस समीकरण को हल करने के लिए पहले माइनस सात को आर एच एस में Sthanapan कीजिए। इस प्रकार y बटा चार बराबर तीन जमा सात बराबर दस। फिर हम दोनों पक्षों को चार से गुणा करके प्राप्त करते हैं। Y बटा चार गुणा चार बराबर दस गुणा चार या y बराबर चालीस। वांछित संख्या। जांच। Y का मान रखने पर एल एच एस बराबर चालीस बटा चार घटा सात बराबर दस घटा सात बराबर तीन बराबर आर एच एस, जो होना चाहिए। प्रयास कीजिए। एक, जब आप एक संख्या को छह से गुणा करते हैं और फिर गुणनफल में से पाँच घटाते हैं तो आपको सात प्राप्त होता है। क्या आप बता सकते हैं कि वह संख्या क्या है? दो, वह कौन सी संख्या है जिसके एक तिहाई में पाँच जोड़ने पर आठ प्राप्त होता है? उदाहरण दस। राजू के पिता की आयु राजू की आयु के तीन गुने से पाँच वर्ष अधिक है। राजू की आयु ज्ञात कीजिए यदि उसके पिता की आयु चवालीस वर्ष है। हल। उदाहरण तीन के अनुसार राजू की आयु y ज्ञात करने का समीकरण है तीन वाई जमा पाँच बराबर चवालीस। इसे हल करने के लिए पहले हम पाँच को Sthanapan करते हैं। हमें प्राप्त होता है तीन वाई बराबर चवालीस घटा पाँच बराबर उनतालीस। दोनों पक्षों को तीन से भाग देने पर हमें प्राप्त होता है y बराबर तेरह, अर्थात राजू की आयु तेरह वर्ष है। आप अपने उत्तर की जांच कर सकते हैं। प्रयास कीजिए। मापों के अनुसार दो प्रकार की पेटियां हैं जिनमें आम रखे हुए हैं। प्रत्येक बड़ी पेटी में रखे आमों की संख्या आठ छोटी पेटियों में रखे आमों की संख्या से चार अधिक है। प्रत्येक बड़ी पेटी में सौ आम हैं। प्रत्येक छोटी पेटी में कितने आम हैं? पृष्ठ एक सौ दो।
प्रश्नावली चार दशमलव चार। एक, निम्नलिखित स्थितियों के लिए समीकरण बनाइए और फिर उन्हें हल करके अज्ञात संख्याएँ ज्ञात कीजिए। ए, एक संख्या के आठ गुने में चार जोड़िए, आपको साठ प्राप्त होगा। बी, एक संख्या का एक बटा पाँच घटा चार संख्या तीन देता है। सी, यदि मैं किसी संख्या का तीन चौथाई लेकर इसमें तीन जोड़ दूँ तो मुझे इक्कीस प्राप्त होते हैं। डी, जब मैंने किसी संख्या के दुगुने में से ग्यारह को घटाया तो परिणाम पंद्रह प्राप्त हुआ। ई, मुन्ना ने पचास में से अपनी अभ्यास पुस्तिकाओं की संख्या के तिगुने को घटाया तो उसे परिणाम आठ प्राप्त होता है। एफ, इबेन हल एक संख्या सोचती है। वह इसमें उन्नीस जोड़कर योग को पाँच से भाग देती है, उसे आठ प्राप्त होता है। जी, अनवर एक संख्या सोचता है। यदि वह इस संख्या के पाँच बटा दो में से सात निकाल दे तो परिणाम तेईस है। दो, निम्नलिखित को हल कीजिए। ए, अध्यापिका बताती है कि उनकी कक्षा में एक विद्यार्थी द्वारा प्राप्त किए गए अधिकतम अंक प्राप्त किए न्यूनतम अंक का दुगुना जमा सात हैं। प्राप्त किए गए अधिकतम अंक सत्तासी हैं। प्राप्त किए गए न्यूनतम अंक क्या हैं? बी, किसी समद्विबाहु त्रिभुज में आधार कोण बराबर होते हैं। शीर्ष कोण 40 डिग्री है। इस त्रिभुज के आधार कोण क्या हैं? याद कीजिए कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। सी, सचिन द्वारा बनाए गए रनों की संख्या राहुल द्वारा बनाए गए रनों की संख्या की दुगुनी है। उन दोनों द्वारा मिलकर बनाए गए कुल रन एक दोहरे शतक से दो रन कम हैं। प्रत्येक ने कितने रन बनाए थे? तीन, निम्नलिखित को हल कीजिए। एक, इरफान कहता है कि उसके पास परमीत के पास जितने कंचे हैं उनके पाँच गुने से सात अधिक कंचे हैं। इरफान के पास सैंतीस कंचे हैं। परमीत के पास कितने कंचे हैं?
पृष्ठ 103। दो, लक्ष्मी के पिता की आयु उनचास वर्ष है। उनकी आयु लक्ष्मी की आयु के तीन गुने से चार वर्ष अधिक है। लक्ष्मी की आयु क्या है? तीन, सुंदर ग्राम के निवासियों ने अपने गाँव के एक बाग में कुछ पेड़ लगाए। इनमें से कुछ पेड़ फलों के पेड़ थे। उन पेड़ों की संख्या जो फलों के नहीं थे, फलों वाले पेड़ों की संख्या के तिगुने से दो अधिक थी। यदि ऐसे पेड़ों की संख्या जो फलों के नहीं थे सतहत्तर है, तो लगाए गए फलों के पेड़ों की संख्या क्या थी? चार, निम्नलिखित पहेली को हल कीजिए। मैं एक संख्या हूँ, मेरी पहचान बताओ। मुझे सात बार लो और एक पचास जोड़ो। एक तिहरे शतक तक पहुँचने के लिए आपको अभी भी चालीस चाहिए। हमने क्या चर्चा की? एक, एक समीकरण एक चर पर ऐसा प्रतिबंध होता है जिसमें दोनों पक्षों में व्यंजकों का मान बराबर होना चाहिए। दो, चर का वह मान जिसके लिए समीकरण संतुष्ट होता है, Samikaran ka Hal कहलाता है। तीन, किसी समीकरण के बाएँ और दाएँ पक्षों को परस्पर बदलने पर समीकरण नहीं बदलता। चार, एक संतुलित समीकरण की स्थिति में यदि हम एक दोनों पक्षों में एक ही संख्या जोड़ें या दोनों पक्षों में से एक ही संख्या घटाएँ या तीन दोनों पक्षों को एक ही संख्या से गुणा करें या चार दोनों पक्षों को एक ही संख्या से भाग दें तो संतुलन में कोई परिवर्तन नहीं होता है, अर्थात एल एच एस और आर एच एस के मान समान रहते हैं। पाँच, उपरोक्त गुणों द्वारा समीकरण को चरणबद्ध विधि से हल किया जा सकता है। हमें दोनों पक्षों में एक से अधिक गणितीय संक्रियाएँ करनी पड़ती हैं, जिससे कि दोनों में से एक पक्ष में हमें केवल चर प्राप्त हो। अंतिम चरण Samikaran ka Hal है। छह, Sthanapan का अर्थ है एक पक्ष से दूसरे पक्ष में जाना। किसी संख्या को स्थानापन्न करना संख्या को दोनों पक्षों में जोड़ने या दोनों पक्षों में से घटाने के समान ही है।
जब आप एक संख्या को एक पक्ष से दूसरे पक्ष में Sthanapan करते हैं तो आप उसके चिन्ह को बदल देते हैं। उदाहरणार्थ, समीकरण x जमा तीन बराबर आठ में प्लस तीन का Sthanapan एल एच एस से आर एच एस करने पर x बराबर आठ घटा तीन बराबर पाँच प्राप्त होता है। हम व्यंजकों का भी Sthanapan उसी विधि से करते हैं जैसे एक संख्या का स्थापन करते हैं। पृष्ठ 104। सात। हमने व्यावहारिक स्थितियों को संगत सरल बीजीय व्यंजक के रूप में लिखना भी सीखा। आठ। हमने यह भी सीखा कि हम किसी Samikaran के हल से प्रारंभ कर दोनों पक्षों पर समान गणितीय संक्रियाओं की विधि का प्रयोग कर, उदाहरण के लिए दोनों पक्षों में समान संख्या जोड़ना या घटाना, एक समीकरण कैसे बना सकते हैं। साथ ही हमने यह भी सीखा है कि हम किसी दिए गए समीकरण का व्यावहारिक स्थिति से संबंध बना सकते हैं और उस समीकरण के लिए कोई व्यावहारिक समस्या या पहेली भी बना सकते हैं। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्यपुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.